फिल्म एक्टर सोनाक्षी सीना के खिलाब पैसे लेकर इवेंट में सामिल ना होने के आरोप से जुड़े एक धोखा धड़ी के केस में गिरफतारी का वारण जारी हुआ है। जिहां दोस्तो इवेंट मेनेजर प्रमोध कुमार सर्मा के अनुसार 2018 में इंडिया फैशन एंड ब्यूटी अवोर्ड में उन्होंने सोनाक्षी सीना को बुलाया था। कारिक्रम में आने के लिए 29,92,000 रुपे का भुक्तान किया गया था। लेकिन सोनाक्षी सीना नहीं पहुचे। प्रमोध कुमार सर्मा की माने तो कानूनी कारेवाही नहीं करने के लिए उनको धमकी भी दी गई और इसी को लेकर ये केस चल रहा है। बता दें कि सोनाक्षी सीना और उनके साथ अभिशेक सीना समेत पांच लोगों के खिलाब दोखा धड़ी का मुकदमा दर्ज है। दोस्तों आपको क्या लगता है सोनाक्षी को जेल होगी भी या नहीं। आम तोर पर लोग स्वस्त रहने के लिए सीधा चलते हैं टहलते हैं। लेकिन क्या आपने कभी फिट रहने के लिए उल्टा चलने की कोशिश की है। अब आपके दिमाग में सवाल जरूर आ रहा होगा कि उल्टा चलने से कोन से स्वास्ते के फायदे हो जाएंगे। होता है तो दोस्तों क्या आप इससे पहले तक इस फैक्ट के बारे में जानते थे और क्या आप उल्टा चलते थे कोमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा और ऐसे इमेजिन वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब एं लाइक बलते एगली वीडियो में